आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question is, if you squeeze a seed of orange, you might observe many embryos of different sizes. It is because of. हम क्वेश्चन में हमसे पूछ रहा है कि अगर हम किसी orange को क्या करते हैं, स्क्वीज करते हैं सीड को orange की, तो हम ऑब्जर्व करते हैं कि बहुत सारे एम्ब्रियोज हमें दिखाई देते हैं डिफरेंट साइजेस के। तो ये किसकी वजह से होता है? तो अगर हम अपने फर्स्ट ऑप्शन को देखेंगे, that is poly embryony. Poly embryony ऐसा कंडीशन होता है जिसमें क्या होती है, अकरेंस होती है। ओके, ये ऐसा कंडीशन होता है जिसमें क्या होती है, अकरेंस होती है किस चीज़ की, मोर देन वन एम्ब्रियो की। ओके, अकरेंस होती है मोर देन वन एम्ब्रियो, और ये जो मोर देन वन एम्ब्रियो का अकरेंस है ये हमें कहाँ देखने को मिलता है, सीड में देखने को मिलता है। तो अगर हम यहाँ पर अपने क्वेश्चन को देखेंगे तो अगर हम बात करेंगे orange की, तो orange के भी सीड को अगर हम स्क्वीज करते हैं तो हमें मोर देन वन एम्ब्रियो देखने को मिलते हैं, और ये क्या होते हैं, डिफरेंट साइजेस के होते हैं। तो ये हमारा क्या एग्जाम्पल हो सकता है पॉली एम्ब्रियोनी का। तो ऑप्शन वन हमारा यहाँ से राइट आंसर है। अगर हम एपोमिक्सिस की बात करें तो एपोमिक्सिस क्या होता है, ये ऐसा कंडीशन होता है जिसमें जो सीड्स होते हैं ये बनते हैं विदाउट फर्टिलाइजेशन के, बिना फर्टिलाइजेशन प्रोसेस के इसमें सीड का फॉर्मेशन होता है। तो यहाँ से ये स्टेटमेंट हमारा क्या है, रॉन्ग है। पॉलिनेशन की अगर हम बात करें तो पॉलिनेशन में क्या होता है, जो मेल गैमेट्स होता है जिसको हम बोलते हैं पॉलिन ग्रेन के, ये पॉलिन ग्रेन क्या होती है, कहाँ पे जाती है, एंथर तक के, और एंथर से ये कहाँ पर पहुँचती है, स्टिग्मा तक। तो ये हमारा कंडीशन जो होता है ये कहलाता है पॉलिनेशन, और ये भी हमारे इस क्वेश्चन के लिए इनकरेक्ट आंसर है। पार्थेनोकार्पी की अगर हम बात करें तो यहाँ पर क्या होता है, फ्रूट का बनना और without fertilisation process okay, fruit क्या होते हैं, फॉर्म होते हैं विदाउट फर्टिलाइजेशन प्रोसेस, तो इसे हम बोलते हैं पार्थेनोकार्पी, और पार्थेनोकार्पी भी यहाँ पर रॉन्ग ऑप्शन है क्योंकि हम orange के सीड को जब स्क्वीज करते हैं तो बहुत सारे एम्ब्रियोज हमें डिफरेंट साइजेस को देखने को मिलते हैं। तो ये होता है पॉली एम्ब्रियोनी की वजह से। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन वन हो जाएगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।